इस वीडियो में बात करेंगे क्या कोई चांस है कि CA Exam November December 23 postponed हो सकता है कुछ दिन के लिए, क्या डिले हो सकता है। स्टूडेंट्स का डाउट मेरे पास आ रहा था। अगर आप लोगों का भी डाउट है तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं कि दिवाली है, कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं कि इंटरमीडिएट का एग्जाम दे रहे हैं या फाउंडेशन का एग्जाम दे रहे हैं, तो वो बोलते हैं कि जिस दिन एग्जाम है उस दिन कॉलेज का भी एग्जाम है, तो कैसे हैंडल करें, क्या पॉसिबल है कि CA Exam postponed हो सकता है ताकि वो कॉलेज का एग्जाम दे पाए। और वीडियो के लास्ट में क्यू एंड ए सेशन पे भी बात करेंगे, जो मुझसे डाउट पूछा गया, कोई ऐसा रीजन होगा चाहे फाउंडेशन, इंटरमीडिएट, फाइनल का स्टूडेंट्स एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद एग्जाम में अपीयर ही नहीं करना चाहते, तो उनका भी कुछ डाउट है, वो डाउट मैंने लिया है charteredstudies के इंस्टाग्राम से। अगर आप लोग इंस्टाग्राम को फॉलो नहीं करते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके फॉलो कर लीजिएगा। जैसे कि आप लोगों को पता है 5 जुलाई 2023 के डेट में ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था एग्जाम डेट के रिगार्डिंग में। तो फाउंडेशन का जो एग्जाम डेट है, अभी भी स्टूडेंट्स मुझसे पूछते रहते हैं कुछ स्टूडेंट्स कि इसी डेट को एग्जाम हो रहा है, जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं। फाउंडेशन एग्जाम को रीशेड्यूल कर दिया गया है, आप नो कि आप लोगों को पता होगा ऑलरेडी। तो 24 दिसंबर से फाउंडेशन का एग्जाम नहीं हो रहा है। इंटरमीडिएट एंड फाइनल का एग्जाम, फाइनल का एग्जाम हो रहा है 1 नवंबर से और इंटरमीडिएट का एग्जाम हो रहा है 2 नवंबर से। तो इस एग्जाम को कोई भी पोस्टपोन नहीं किया जाएगा, ना ही रिशेड्यूल किया जाएगा, चाहे आपका कॉलेज का पेपर हो या दिवाली हो या कोई भी फेस्टिवल हो। तो I know कि आपके मन में डाउट आ रहा होगा कि कैसे मैनेज करें कि आपका कॉलेज का भी पेपर है और CA Intermediate का भी पेपर है। तो इसका जवाब है जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट एग्जाम हो उस एग्जाम में अपीयर कीजिए। I know students कि आपको सिलेक्ट करना थोड़ा टफ डिसीजन होगा, लेकिन ऐसे सिचुएशन पे लेना ही होगा ऐसा डिसीजन। अगर सेम डेट को एग्जाम नहीं हो रहा है तो दोनों को आप मैनेज कर सकते हो। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे ही मैनेज करते हैं एग्जाम को। अब बात कर लेते हैं ca foundation December 23 का एग्जाम 24 दिसंबर से नहीं हो रहा, 31 दिसंबर से हो रहा है। 31 दिसंबर को पहला पेपर, 2 4 6 दूसरा तीसरा चौथा पेपर होगा। तो फाउंडेशन एग्जाम को भी पोस्टपोन नहीं किया जाएगा। आप लोगों का भी कॉलेज का पेपर हो या कोई भी पेपर हो, या नहीं तो क्या बोलते हो कोई फेस्टिवल हो जिसके कारण से एग्जाम पोस्टपोन नहीं होता है। जिन लोगों का दिसंबर में कॉलेज का भी पेपर होगा और क्या बोलते हैं ca foundation का भी होगा, तो दोनों मैनेज करना पड़ता है, या नहीं तो सेम डेट को पड़ जाता है। तो आपको डिसीजन लेना होगा कि आपके लिए कौन सा पेपर ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उस हिसाब से आपको अपीयर करना पड़ेगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो रहा है। कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद एग्जाम में ही अपीयर नहीं करना चाहते। पहला तो ये कोशिश करना है कि आपको एग्जाम में ही अपीयर करना, अटेम्प्ट स्किप नहीं करना जब तक मेडिकल इमरजेंसी और फैमिली प्रॉब्लम ना हो तो। अब ध्यान से बातें कुछ, चाहे आप फाउंडेशन का स्टूडेंट्स हो, इंटरमीडिएट या फाइनल का स्टूडेंट्स, अगर आपने नवंबर 23 का एग्जाम फॉर्म फिल कर दिया और मई जून 24 के एग्जाम में अपीयर करना, ये डाउट बहुत सारा आ रहा है आजकल, तो आपको क्या कन्वर्जन करना पड़ेगा, जिसका जवाब है जी हाँ, फाउंडेशन न्यू कोर्स में कैसे कन्वर्जन करना, इंटरमीडिएट न्यू कोर्स में कैसे कन्वर्जन करना, ca final new course में कैसे कन्वर्जन करना। यूट्यूब पे एकमात्र ऐसा चैनल है जिसने इस टॉपिक पे वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
ये भी स्टूडेंट्स का सेम डाउट है कि नवंबर 23 का एग्जाम फॉर्म फिल कर दिया है, लेकिन इसको नवंबर में एग्जाम नहीं देना, मई 24 में एग्जाम देना, तो कन्वर्जन करना पड़ेगा। जी हाँ स्टूडेंट्स, कन्वर्जन करना पड़ेगा। अगर आपको नवंबर दिसंबर 23 में एक भी पेपर का एग्जाम नहीं देना तो आज के डेट में आपको कन्वर्जन करना पड़ेगा। कन्वर्जन करोगे तभी तो कूपन अप्लाई होगा, बुक ऑर्डर कर पाओगे। कन्वर्जन कैसे करना, वीडियो का लिंक एक बार फिर से बोल रहा है, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोग CA Intermediate का या ca final का बोथ ग्रुप का एग्जाम फॉर्म फिल कर दिए हो और कोई एक ग्रुप में अपीयर करना चाहते हो, ध्यान से बातें को सुन लेना, ये ऐसा भी डाउट मेरे पास आ रहा है, तो जिस ग्रुप में अपीयर कर रहे हो अच्छी बात है, जिस ग्रुप में नहीं अपीयर कर रहे हो जिसके कारण से क्या आपके दूसरे ग्रुप पे फर्क पड़ेगा, जिसका जवाब है बिल्कुल भी नहीं, उस ग्रुप में आपको एब्सेंट मान लिया जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, एक और डाउट आ सकता है, अगर आप कोई एक ग्रुप में अपीयर कर रहे हो लेकिन आपको ऐसा लगता है दूसरे ग्रुप में एग्जम्पशन आ सकता है किसी एक पेपर में, पहली बात तो जिस ग्रुप में अपीयर कर रहे हो उसको तो पूरा अपीयर करोगे, इसके बाद ऐसा लगता है कि दूसरे ग्रुप में एग्जम्पशन आ सकता है, अगर आपको एग्जम्पशन क्लेम करना है तो बाकी के चारों पेपर, मतलब कि एक पेपर में एग्जम्पशन आ सकता है तो बाकी के तीन पेपर जो होगा वो तीनों पेपर में अपीयर करना पड़ेगा, तभी जाकर के आपको एग्जम्पशन मिलेगा। ऐसा कुछ स्टूडेंट्स गलती कर देते हैं कि एक पेपर में जा करके एग्जाम दे देते हैं एग्जाम्पशन के लिए, बाकी का तीन पेपर में एब्सेंट कर जाते हैं। एब्सेंट नहीं करना होता है, एग्जाम में जा करके बैठना भी होता है, तभी जाकर के आपको एग्जाम्पशन आएगा। मान लेते हैं कि आपका प्रिपरेशन ही नहीं हुआ, लेकिन ऐसा लगता है कोई एक सब्जेक्ट में एग्जाम्पशन आ सकता है, कोई भी ग्रुप का आप एग्जाम फॉर्म फिल किए हो CA intermediate and ca final का, तो आपको क्या करना होगा, जिस पेपर में लगता है उस पेपर में तो जाओगे एग्जाम देने, बाकी का तीनों पेपर में जा करके आपको प्रेजेंट होना पड़ेगा एग्जाम देने। खाली पेपर ही जमा कर दो लेकिन जमा करना पड़ेगा, एब्सेंट कर जाओगे बाकी का तीनों पेपर तो आपको एग्जाम्पशन ही नहीं आएगा। अब ध्यान से बातें को सुन लेना, जो भी स्टूडेंट्स एग्जाम फॉर्म फिल करने के बाद अटेम्प्ट स्किप करना चाहते हैं, पहली बात तो करो नहीं जब तक आपको मेडिकल इमरजेंसी या फैमिली प्रॉब्लम ना हो, तो फिर भी स्किप कर रहे हो देन आपको आज के डेट में कन्वर्जन करना पड़ेगा। आपके मन में डाउट आ सकता है ca foundation new course में कैसे कन्वर्जन करना, इंटरमीडिएट में कैसे करना, फाइनल में कैसे करना, मैंने डिटेल वीडियो बना रखा है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग विश्वास नहीं करोगे, 100 से 150 मैसेज ऐसा मैं चेक कर रहा हूं पेंडिंग मैसेज को, तो इसी टाइप का मैसेज आ रहा है कि नवंबर 23 का एग्जाम में नहीं देना चाहते, सीधा न्यू कोर्स में, तो क्या कन्वर्जन करना पड़ेगा? यस करना पड़ेगा। अगर आपको कोई सर्जरी हुआ या कोई एक्सीडेंट भी कर जाते हो, आईसीएआई इसके लिए कोई भी राइटर प्रोवाइड नहीं करता है, ध्यान से बातें को सुन लेना। अगर अब भी आपके मन में कोई भी एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कमेंट बॉक्स ओपन है, आप वहां पे मुझसे पूछ सकते हो। और charteredstudies के इंस्टाग्राम को जरूर फॉलो कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब लास्ट में एक और इंपॉर्टेंट बात, आपका जो डेट है, जो डेट मैंने वीडियो में बताया उसी डेट को एग्जाम हो रहा है, पोस्टपोन नहीं होगा, नहीं रीशेड्यूल होगा, थोड़ा दिन के लिए भी नहीं होगा। आप लोगों का ca foundation intermediate final का एग्जाम एज पर शेड्यूल हो रहा है, मन लगा के पढ़ाई कीजिए और एग्जाम में पास करें।
और कोशिश ये करना है कि अटेम्प्ट स्किप नहीं करना है बिना किसी रीजन से, आपको एग्जाम जरूर देना चाहिए। फिर भी अगर आपको कन्वर्जन करना है, अटेम्प्ट स्किप कर रहे हो चाहे मेडिकल इमरजेंसी के कारण या फैमिली प्रॉब्लम के कारण, तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कन्वर्जन कर लीजिए न्यू कोर्स में। गुड न्यूज है, जो लोग भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो, चाहे ca foundation या ca intermediate का, अभी आपको 30% का डिस्काउंट मिलेगा। तो आपको कोड यूज करना है charteredstudies 10 कूपन कोड, जिससे आपको 30% का डिस्काउंट मिल जाएगा। ca intermediate group 1 का प्रिपरेशन कर रहे हो May 24 New Syllabus के लिए, या ग्रुप 2 का, या बोथ ग्रुप का, तो आप लोग अनअकैडमी से अपना प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हो। सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आपको कोड यूज करना होगा charteredstudies 10 कूपन कोड, जिससे आपको 30% का डिस्काउंट मिलेगा। प्ले स्टोर से अनअकैडमी का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जितने भी मंथ का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो आप इजीली ले सकते हो। इसके बाद यहाँ से पढ़ाई को कंटिन्यू कर दीजिए। प्लीज स्टूडेंट्स कोड जरूर यूज करें charteredstudies 10 कूपन कोड। ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।